Hello everyone, welcome to Origin. आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे class twelfth English supplementary book का चैप्टर 4, जिसका नाम है the enemy. सो हम एक बार देख लेते हैं कि आज की इस स्टोरी में, आज के इस सेशन में हम क्या-क्या देखने वाले हैं। सो आज के इस सेशन में हम देखेंगे कि स्टोरी का छोटा सा स्केच, देन स्टोरी की summary, then NCERT questions, PYQs and long answer questions के कुछ क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। एंड इस तरीके से हमारा ये जो चैप्टर है वो बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, जिसमें कोई डाउट आपके पास नहीं रहेगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का एक छोटा सा स्केच कि क्या-क्या हम इसमें जानने वाले हैं। सबसे पहले आज के हमारे कैरेक्टर्स कौन-कौन से हैं। डॉक्टर सदाओ जो मेन कैरेक्टर इस स्टोरी के, डॉक्टर सदाओ एक जापानी सर्जन थे जो इस स्टोरी के मेन, अ, मेन कैरेक्टर हैं। नेक्स्ट है हाना जो उनकी वाइफ है, एंड यूमी जो उनका, उनकी यहाँ की एक सर्वेंट है। टॉम जिसके बारे में हमें अभी पता चलेगा कि ये कौन है, एंड जनरल, वहां के जो जनरल थे वो, ये हमारे इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स है। अब ये इस स्टोरी है किसमें? ये स्टोरी सेट है वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे। ये स्टोरी वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे है। एंड इस स्टोरी में हमें पता चलेगा किस तरीके से एक मनुष्य के अंदर, एक आदमी के अंदर उसके दिल और दिमाग के बीच में एक लड़ाई होती है, एंड वो किस लड़ाई, कौन उस लड़ाई को जीतता है, ये हमें आज की इस स्टोरी में पता चलेगा। सो अब मुझे ऐसा लगता है कि हम मेंटली प्रिपेयर्ड इस स्टोरी की समरी को जानने के लिए, जो बेसिक्स थे हमने वो समझ लिए हैं। एंड अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी की summary. The enemy by Pearl S Buck. ये स्टोरी है एक जापानीज सर्जन के ऊपर। ये जापानीज सर्जन जिसका नाम था, अ, सदाओ। अब सदाओ जी का जो घर था वो जापान के एक सी बीच के किनारे था, रॉक्स के बीच में उनका घर जो बसा हुआ था। जब वो छोटे थे तब वो वहां, अ, पेड़ पे चढ़ के, अ, मस्ती किया करते थे। उनके घर के सामने एक आइलैंड भी था जहां वो अपने पापा के साथ जाया करते थे। एंड उनके पापा का कहना यह था कि जापान का जो, अ, प्रोग्रेस है उसके पीछे का रीजन वही आइलैंड होगा। अब जो सदाओ के जो फादर थे वो काफी ट्रेडिशनल पर्सन थे, बहुत ही ट्रेडिशनल आदमी थे। उनका क-, उनके स-, एंड काफी सीरियस व्यक्ति थे। अ, सदाओ ने कभी उनके साथ जोक नहीं किया, कभी उनके साथ मजाक नहीं किया, बट उनके जो फादर थे उन्हें अपना सब कुछ लगा दिया सदाओ के लिए। मेन जो डिफ-, डिफिकल्टी थी वो थी सजाओ, सदाओ की एजुकेशन, क्योंकि उनके फादर काफी ट्रेडिशनल पर्सन थे, वो फॉरेन की चीजें पसंद नहीं करते थे। बट उन्होंने सदाओ को हायर एजुकेशन के लिए अमेरिका सेंड किया, सर्जरी की पढ़ाई करने के लिए। एंड अब सदाओ हमें यहाँ पे ये बताते हैं कि अमेरिका में ही वो, अमेरिका ही वो जगह है जहां उन्हें अपनी वाइफ हाना से मिला, उन्होंने अपने वाइफ हाना से उनकी मुलाकात हुई। तो वो फिर बताते हैं कि किस तरीके से उनकी वाइफ से उनकी मुलाकात हुई अमेरिका में। तो होता यह है कि जब वो अमेरिका में जिस प्रोफेसर के यहाँ रहते हैं, हाना भी वहीं उनसे मुलाकात हुई एंड वो प्रोफेसर ने उनसे रोल प्ले किया। तो हाना से वो तो अमेरिका में बहुत साल पहले मिल चुके थे, बट उन्होंने वेट किया शादी के लिए कि ये कंफर्म हो जाए ये जापानीज है या नहीं, क्योंकि अगर हाना जापानीज नहीं होती तो सदाओ के जो फादर है वो इन्हें अलाउ नहीं करते मैरिज के लिए। अब अपना पढ़ाई पूरा करने के बाद हाना और सदाओ दोनों जापान आते हैं एंड जापानीज ट्रेडिशन से उनकी जो मैरिज है वो कंप्लीट हो जाती है।
अब यहाँ पे होता यह है कि सदाओ और हाना एक दिन इवनिंग वॉक पे निकले थे सी बीच के किनारे। तो जब वो इवनिंग वॉक कर रहे थे तो वो दूर में देखते हैं कि एक व्यक्ति जो है वो समुद्र की लहर उसे फेंक के किनारे पर ले आई एंड वो काफी घायल नजर आ रहा है। इन्हें लगा कि कोई फिशरमैन है जो वहां डूब गया था एंड अब किनारे पे आ गया है। वो दौड़ते दौड़ते उसके पास गए एंड उसे उन्होंने पलट के देखा तो वो जो पर्सन है वो पूरी तरीके से कीचड़ से सना हुआ था एंड वो क्या था, ब्लीडिंग कर रहा था। अब अमेरिका में वो रहे हैं तो हाना तुरंत पहचान गई कि ये जो पर्सन है वो क्या है, एक ब्रिटिश है, एक व्हाइट मैन है। ये वर्ल्ड वॉर सेकेंड के टाइम की कहानी है जब जापान में किसी भी अमेरिकन वॉर प्रिजन, प्रिजनर को अपने घर में शेल्टर देना मना था। ओके, सो यहाँ पे जब सदाओ को पता चलता है कि इस व्यक्ति को बुलेट लगा है, इस, उस व्हाइट मैन को बुलेट लगा है, तो वो सी का, सी में जो मॉस होता है उससे उसे वो ढक देते हैं। जो समुद्र में जो घास पाया जाता है उसको वो लाते हैं एंड उसके चोट को ढक, ढक देते हैं। वो व्यक्ति चिल्लाता है बट वो जगता नहीं है, तो वो बहुत पूरी तरीके से घायल हो जा रहता है एंड वो समझ जाते हैं कि ये अमेरिकन वॉर प्रिजनर है। सदाओ के माइंड में ये आता है कि उन्हें इसे फिर से समुद्र में फेंक देना चाहिए क्योंकि ये जो है उनका दुश्मन है, बट एज अ सर्जन उन्हें लगता है कि उन्हें इसका हेल्प करना चाहिए। तो अब वो ये क्या कहते हैं, दोनों आपस में डिसाइड करते हैं कि इसे हम अपने घर ले जाएंगे एंड वो उसे अपने घर ले जाते हैं। अब वो ये भी डिसाइड करते हैं कि हम अपने सर्जन्स को भी, जो उनके सर्वेंट्स हैं उन्हें भी वो इसके बारे में बता देंगे कि वो इन्हें घर पे रखें एंड उन्हें ये, ये बताएंगे कि ये हमारा एनिमी है एंड हम इसे पुलिस में कंप्लेन करने वाले हैं। जब वो उन्हें वापस ले आते हैं तो उसकी ट्रीटमेंट वो करते हैं एंड वो कीचड़ से सना हुआ था जो उन, उसे वॉश करना था। तो हाना क्या कहती है, यूमी के पास जाती है उसे ऑर्डर देने के लिए कि इसको तुम वॉश कर दो। अब जब हाना वहां जाती है तो वो ये देखती है कि बाकी सर्वेंट भी साइड में खड़े हैं, वो डरे हुए हैं कि क्या सदाओ वहां, उन, सदाओ ने उन्हें शेल्टर दे दिया करके। और यूमी जो है वो सीधा सीधा मना कर देती है कि मैं इसे नहीं वॉश करूंगी। अब यूमी के मना करने की वजह से हाना को उस व्हाइट मैन को वॉश करना पड़ता है एंड then surgery की प्रिपरेशन जो है वो सदाओ करते हैं। सदाओ का कहना यह है कि उन्हें एनेस्थीसिया देना पड़ेगा, इसे इसे बेहोश करना होगा। आज तक हाना ने सर्जरी होते हुए देखा नहीं था तो वो वॉमिटिंग करने लगी, बट इंटरेस्टिंगली उन्होंने सदाओ का हेल्प किया। अब सदाओ ने जब अच्छे तरीके से उनकी सर्जरी कंप्लीट कर ली और वो जो व्यक्ति था वो डेंजर से बाहर आ गया, तब सदाओ को पता चला कि ये व्यक्ति जो है वो जीवित तो रहेगा बट बहुत सफरिंग्स के साथ रहेगा क्योंकि ये एक अमेरिकन वॉर प्रिजनर है। बट अब जो सर्वेंट्स थे वो काफी फ्यूरियस होने लगे कि इन्होंने एक दुश्मन का हेल्प किया है एंड वो क्या है अब इनके यहाँ काम नहीं करने वाले। हाना को भी ये पता चल गया था कि अब सर्वेंट बहुत जल्दी चले जाएंगे एंड सात दिन बाद सर्वेंट जो है वो उनका घर छोड़ के चले जाते हैं।
हाना को भी इंग्लिश आती थी, ये देख के वो जो ब्रिटिशर, जो इंग्लिश मैन था, जो अमेरिकन था, वो काफी शॉक्ड हो जाता है एंड हाना से बातें करने लगता है। बातें बातों बातों में वो हाना को बताता है कि उसका नाम टॉम है और हाना उसके गले पे कुछ लाल निशान देखती है तो उसे फिर याद आ जाता है कि जो टॉर्चर की कहानी उसने सुनी थी वो असली में सच होती है। अब जिस दिन जो सर्वेंट्स है वो सदाओ के घर का काम छोड़ के गए थे, उसी दिन जनरल का आर्मी में यूनिफॉर्म पहना हुआ एक व्यक्ति, जो एक जो ऑफिसर है वो उनके यहाँ आता है। तो ये देख के जो हाना है वो काफी डर जाती है। उसे ये लगता है कि जो सर्वेंट्स उन्होंने कंप्लेन कर दिया, बट वो इस रीजन से नहीं आया रहता है। होता यह है कि वर्ल्ड वॉर के टाइम पे सभी सर्जन्स को लड़ाई में भेज दिया गया था, बट जो सदाव है उन्हें यही रखा गया था क्योंकि जो आर्मी के जो हेड थे, जो जनरल थे, उन्हें सिर्फ सदाव पे भरोसा था, कोई और उन्हें ट्रीट नहीं कर सकता था, इसलिए उन्हें आर्मी ट्रूप के साथ नहीं भेजा गया था। तो जनरल को उनकी जरूरत थी, इसलिए बुलावा लेने के लिए वो ऑफिसर आया था, बट हाना डर गई। हाना को डरता हुआ देख सदाव को लगा कि अब मुझे इस इंग्लिश में, ये जो अमेरिकन है, इससे मुझे छुटकारा पाना ही है। तो वो जनरल के पास जाते हैं। जनरल काफी बीमार थे उस वक्त, तो वो उसे जाके सारी कहानी बता देते हैं। जनरल का कहना यह है, जनरल एक्चुअली सदाव को खोना नहीं चाहते थे, उन्हें जेल नहीं भिजवा सकते थे क्योंकि उन्हें पता था कि सिर्फ यही मुझे अच्छे तरीके से ट्रीट कर सकता है। तो वो ये कहते हैं कि मैं ये जो अमेरिकन सोल्जर है इसका असैसिनेशन करवा दूंगा, इसका मर्डर करवा दूंगा। तो जो सदाव है वो खुश हो जाता है कि हाँ इसका मर्डर अब हो जाएगा। तीन रातों तक सदाव जो है वो सोता नहीं है कि कभी भी वो जो असैसिनेटर्स है वो आके इसे मार देंगे। बट तीन रात तक जब उसका मर्डर नहीं होता, वो मार, मारा नहीं जाता, तो सदाव क्या सोचता है कि अब मुझे ही प्लान बनाना पड़ेगा इससे छुटकारा का। वो एक प्लान बनाता है, सारा खाने की चीजें, सभी चीजें वो इकट्ठा करता है जो जरूरी सामान होते हैं, और वो टॉम को क्या है दे देता है एंड उसे वो सारी प्लानिंग बता देता है। प्लानिंग ये होती है कि एक नाव में वो बैठ के सारा सामान अपने पास रख के जो पास वाला आइलैंड है वहां जाएगा एंड वहां जाके वो कुछ देर रहेगा कोरियन शिप का वेट करते हुए। उन्होंने उसे एक टॉर्च भी दिया कि अगर कुछ सामान की जरूरत रहेगी तो वो दो बार लाइट मारेगा एंड अगर उसका सब चीज ठीक है तो वो एक बार लाइट जलाएगा। ये सारी चीजें वो उसे एक्सप्लेन कर देते हैं और ये जो प्लानिंग है वो हाना को भी वो नहीं बताते। कोरियन शिप का वेट करने के लिए उन्होंने इसलिए बोला क्योंकि अगर वो किसी दूसरे शिप में बैठ जाएगा तो वो क्या है पकड़ा जाएगा, इसलिए कोरियन शिप का उन्होंने वेट करने के लिए कहा। बट अब कुछ दिन बाद गुजर गए एंड वो जो वहां से लाइट आनी बंद हो गई एंड वो जो है वो वहां से चले गया था। अब अगली बार जब सदाव जो है वो जनरल से मिलने गए तो उन्होंने जनरल को बताया कि वो जो है अमेरिकन जो सोल्जर था वो क्या है भाग गया। तो जनरल ने उन्हें बताया कि उस दिन मैं बहुत बीमार था इसलिए मैं क्या है उसे मरवाना भूल गया, और जो सदाव है वो कुछ नहीं कहते, वो वहां से लौट आते हैं।
अब वो घर आने के बाद याद करते हैं अमेरिका में बिताए हुए उन दिनों को, अमेरिका में उनके सभी दोस्त को क्या-क्या चीजें उन्होंने अमेरिका में की थी, एंड तब उन्हें रियलाइज होता है कि क्यों, आखिर किस लिए वो जो है, वो जो अमेरिकन सोल्जर था उसे मार नहीं पाए, उसे उन्होंने बचा लिया। एंड यहाँ पे हमारी जो स्टोरी है the enemy by Pearl S Buck वो एंड हो जाती है। बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्टोरी थी जो कि वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे सेट है एंड काफी अच्छी ये स्टोरी थी किस तरीके से एक आदमी के दिल और दिमाग के बीच जो जंग है और उसमें किस तरीके से उसका दिल जो है एज अ सर्जन वो जीत जाता है, ये चीज यहाँ पे हमें इससे पता चला। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है, क्योंकि कंटिन्यूअसली इस चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं। तो अब हम इसके कुछ क्वेश्चन एंड आंसर देख लेते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, what was Sadao's father's dream for him, how did Sadao realise it? Sadao के फादर का उसके लिए ड्रीम क्या था कि वो एक सर्जन बने अच्छे से पढ़ लिख के, एंड उसे कैसे रियलाइज होता है जब वो अपने, अ, फादर से, अ, फादर के साथ आइलैंड जाता है एंड उनके, उसके फादर जब उससे पढ़ाई के बारे में उसे डिस्कस करते हैं तब उसे रियलाइज होता है कि उसके फादर का ड्रीम क्या था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, how did the writer indicate that doctor Sadao's father was very traditional and conventional man? अब यहाँ पे राइटर किस तरीके से इंडिकेट करते हैं कि सदाओ के फादर जो है वो ट्रेडिशनल और कन्वेंशनल मैन थे, क्योंकि वो ये बताते हैं कि हाना अगर, अम, जापानीज नहीं होती तो वो मैरिज के लिए नहीं मानते। सेकंड थिंग यहाँ पे वो ये बताते हैं कि आज तक उन्होंने कभी कोई फॉरेन की चीज पसंद नहीं की, उनके रूम में आज तक कोई फॉरेन की चीज एंटर नहीं की थी। वो जो अमेरिकन पर्सन था वो पहला व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति था जो उनके रूम में एंटर किया, फॉरेनर। तो इस तरीके से बताया जाता है कि जो सदाओ के फादर है वो बहुत ज्यादा ट्रेडिशनल पर्सन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what role did the American professor play in bringing Hana and Sadao together? तो मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि ये प्रोफेसर के घर पे ही मिले, हाना भी उनके यहाँ काम करने जाती थी एंड सदाओ भी एक दिन उनके यहाँ पे गया था, तो ये दोनों की मुलाकात हुई। उसने वेट किया ये जानने के लिए कि ये जापानी है या नहीं, एंड then उसने शादी की। ये हमें यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what efforts did doctor Sadao and Hana make to save the American soldier? Okay, so ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन। क्यों लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है? इसे मैं लॉन्ग आंसर क्वेश्चन लिख देता हूं एंड ये आपके लिए होमवर्क है, क्योंकि ये वही चीज है जो मैंने समरी में बताई। इस चैप्टर के समरी में जो जो चीज मैंने कहा है वो चीज हमें यहाँ पे लिख देना है लॉन्ग आंसर के फॉर्म में, एंड ये आपका होमवर्क है, इसका आंसर आपको कमेंट में जरूर लिखना है। बेस्ट कमेंट को मैं पिन भी करता हूँ एंड रिप्लाई तो ऑलमोस्ट सब कमेंट्स को मिलता है। एंड अगर कोई डाउट आपके माइंड में है इस स्टोरी की समरी से रिलेटेड तो वो भी जरूर कमेंट करिए, सारे कमेंट्स का रिप्लाई आपको टाइम टू टाइम मिलते ही हैं। Okay, so forward to our next question. Why did the messenger come to Doctor Sadao? What, what did he think about it? अब यहाँ पे पूछा गया कि मैसेंजर जो है वो डॉक्टर सदाओ के पास किस लिए आया था, तो किस लिए आया था? क्योंकि जनरल को सदाओ की जरूरत थी, जनरल जो थे वो काफी बीमार पड़ गए थे। एंड वो इसके बारे में क्या सोचता है, वो ये सोचता है कि जो सर्वेंट्स थे उन्होंने कंप्लेन कर दिया कि सदाओ ने अपने घर में अमेरिकन सोल्जर को छुपा के रखा है। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा। Why did the general spare the American soldier?
ओके, तो यहाँ पे पूछा गया है जनरल ने अमेरिकन सोल्जर को क्यों छोड़ दिया। तो अब हम अगर इस स्टोरी को ध्यान से पढ़ते हैं तो हमें समझ आता है कि जनरल ने उसे छोड़ा नहीं था, वो उसे मरवाना भूल गए थे। बस यही चीज हमें एक्सप्लेन कर देनी। क्या एक्सप्लेन कर देनी है कि जनरल जो थे वो उस दिन बीमार थे, वो भूल गए थे उसे मरवाने के बारे में, इसलिए उन्होंने उसे सिर्फ स्पेयर नहीं किया, वो भूल ही गए थे कि उसे मरवाना है। अगर उन्हें याद रहता तो वो असैसिनेटर्स को भेज देते। Okay, so our next question is how did Doctor Sadao resolve the conflict in his in uh, in his mind between his loyalty to his country and the duty as a doctor? तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि एज अ सर्जन मुझे इसका हेल्प करना है, बट एज अ कंट्री मैन ये मेरे लिए क्या है, एनिमी है। बट एज अ सर्जन जो मैंने इतने दिन पढ़ाई की है, जो मैंने इतने डॉक्टर की जो कस्में होती है वो खाई है, तो मुझे इसका हेल्प जरूर करना है। यही चीज हमें इस क्वेश्चन में क्या कर देना है, एक्सप्लेन कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the general's plan to get rid of the American prisoner? Was it executed? What traits of the general's character are highlighted in the lesson the enemy? तो ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। अब ये होमवर्क क्यों है, क्योंकि मैंने आपको बताया जस्ट पिछले आंसर में कि क्यों जो जनरल है उसने उसे छोड़ दिया, ये चीज हमें एक्सप्लेन करनी है। अब वाज इट एग्जीक्यूटेड? नहीं, एग्जीक्यूट नहीं हुआ। प्लान क्या था कि उसे मरवाया जाएगा एसेसिनेटर्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जो इसका अगला पार्ट है वो क्या है, what traits of the general's character are highlighted in the lesson. अब जनरल के क्या क्या ट्रेट्स मतलब कैरेक्टर इस लेसन में हाईलाइट हुए कि जनरल जो है वो काफी एक तरीके से हम कह सकते हैं, अब वो क्या वर्ड यूज करें इसके बारे में, तो एक्चुअली अगर हम उसके बारे में ये वर्ड यूज करें कि वो क्या था, एक तरीके से डरा हुआ हम कह सकते हैं, क्योंकि वो उसने क्या किया, सदाओ को अपने पास रखा क्योंकि उसे उसकी जरूरत थी। एंड सेकेंड थिंग ये कह सकते हैं कि वो सेल्फिश था। सेल्फिश किस लिए था, क्योंकि उसने अमेरिकन सोल्जर को सदाओ के पास रखते हुए भी उस रूल को उसने ब्रेक किया क्योंकि वो सदाओ को नहीं खो सकता था। तो ये सारे कुछ कैरेक्टर जो है वो हमें इसके बारे में पता चलते हैं। तो ये आपको मैंने होमवर्क दिया है कि क्या-क्या कैरेक्टर्स इसके पता चलते हैं, तो आपको ये क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। क्लियर? तो इस तरीके से हमारा जो स्टोरी है the enemy by Pearl S Buck वो यहाँ पे एंड हो जाता है। बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्टोरी थी, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर था। सो अब मुझे ऐसा नहीं लगता कि कुछ भी डाउट आपके लिए इस चैप्टर पे बचा होगा। अगर कुछ भी डाउट्स आपके पास हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं टाइम टू टाइम रिप्लाई देता ही हूँ, ये तो आपको पता है। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।